हेलो स्टुडेंट वालकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल तो लेट्स स्टार्ट नेक्स टॉपिक ऑफ यूनेट सेकेंड एलेक्रिक अनर्जी और पावर सो इस वीडियो दे विच बच्चे सी एलेक्रिक अनर्जी और पावर वारे पढ़ांगे तो ए टॉपिक जो बुख देविच गिवाना इलेक्रिक अनर्जी हुंदा किया अधवा इस तो सी बच्चे टैंथ विच फिच पढदके आएं हैं दो व्यक्दं बाई आ सोस्टो मिंटेञ अ कुरंट इन एलेक्रिक स़कित इस नोन आज एलेक्रिक अनर्जी त्याना दिखो वो क्रण बाई इलेक्ट्रिक अनर्जी ठेक है उन्हों इलेक्ट्रिक अनर्जी बोल्या जान्दा सो इलेक्ट्रिक अनर्जी नू डिनोट किता जान्दा ए देनाल ए या फिर ह देनाल सो दोना चो किसी एक वर्ट देनाल डिनोट किता जान्दा सो अपना एदा formula बचे drive करना है, formula drive करना तो पहला सी सब तो पहला charge लिखांगे, charge के दे इक्कुल होंदा it दे इक्कुल सो work done सानू पताया, work done के दे इक्कुल होंदा है, delta u, delta u की जिनना थोड़ा potential difference होया, दो points दे विचकार, a और b points दे विचकार सो असे लिखते ता a and b points दे विचका, delta u, delta u के दे इक्कुल होंदा है, v q दे, v दी जगा ते v लिख्या रहा है, q दी जगा ते लिखते ता it, एदा मतलब work done उनना ही होएगा, जिनना असी energy दमागे, जिनना energy consume होगे, एदा मतलब असी w दी जगा ते की लिख साकते है, e, so e द दा सानो, एदा मतलब असी कली v दी जगा ते, जो उपर असी derivation होन solve किती है, एथे v दी जगा ते इसी की पुट करन लगे है, ir, so ir पुट का देता, so सटे को formula बन गया, i square rt, अगर id value तुसी पुट करूँगे, v equals to ir होंदा, एदा मतलब r के दे इक्कुल आएगा, v divided by r दे एक आर, एक आर देनाल कट्या जाएगा, साटे को finally बाच जेगा, v square t divided by r, जो उनाने फर्दर अगे लिख्या होया, इस तरीके ना, clear हो गया, so था नुबची या, 33 फॉर्मूले जियाद होने चाहिएगा, अनर्जी ते formula की हो सादा, i square rt, first formula, i square rt, second formula, v square divided by rt, ठीक है, so ये formula तो उसी अपने mind दे बिच रखना है, देनो दे units साँ नुबचा होने चाहिएगा, कि 1 Joule जडा है कि दे इकोल हून दा है, 1 V ampere, second दे इकोल, so next page दे देखो, electric power, so बचे electric power की हा, that is rate of doing electric work, जिनना भी काम होया, उन्नों असी बोल दने है, electric power, so power नू किस तरीके ना लिख VIT, so एदा मतला, असी E दी value डिरेक्ट पुट कर साकती है, VIT, एथे T देनाल T के answer, साड़े को P दी value के निया आगी, VI, so ए formula तो उन्नों learn करना पाएगा, याद रखना पाएगा, याद रखना पाएगा, दे numericals आन दिया, ठीक है, हुन V दी value पताया, V के दे इकोल हून दा बचे, I R दे, इधा मतला, असी थे put कार देता, I R, एक I बार पे 80, सो साड़े को आगया, I square R, बन क्या साड़ा, I square R, ठीक है, similarly, अगर बचे तुसी ID value, V नू छाड़े के, अगर ID value पुट करूंगे, ठीक है, इसके इस्ते वी छोन तुसी V नू छोड़ दो, ID value पुट करू I के दे, एक कोल आएगा, V divided by R, सो किन आजेगा, V multiplied V divided by R, सो आजेगा, V square over R, जो की, next formula आया, ठीक है, एक वारी V solve, पुट कीतीतीता, आ फॉर्मूला आजेगा, ID value पुट कीतीतीता, आ वला formula आजेगा, एधा मतला, पावर देवी, दो formula जा, अगर तो आनू numerical दे अंदर, current और resistance जिता, ता first formula यूज कार लो, अगर उन्ना ने voltage and resistance जिता, ता second formula find out कार लो, sometime एधा हुंदा की resistance and power given हुंदिया, सानू voltage पता करने हुंदिया, ता voltage पता कार लो, सो एवाले बचे, एननाक formula आया, जो तुसी आपने mind दे वीच रखना या, कि P दा formula किया, similarly दो बचे, तुस ठीक है, similarly power दे दो formula हुंदिया, so total चार formula होगे, जिना दे based, असी numerical अगे solve करांगे, next definition of what, जो तुसी खुद पढ़ना है, या what की चीज हुंदिया, ता relationship between electric energy and electric power, कदे पुछ्या नहीं जान्दा, बढ़ता उन्वे चीज पता होनी चाहे दिया, so हुना आपन numerical स्टार्ट करन जानने है, ठीक है, बच्चे, numerical important है, इसकार कि मैं focus जादा numerical स्टे ही कर रही है, a current of 0.5 ampere flows through a resistor of resistance 100 ohm, ये ता मतलब था नू की चीज गिवना, सब तो पहला था नू करंट गिवना, so असी लेख लिया, I is equals to 5 ampere, next था नू की गिवना, resistance, मतलब था नू R गिवना, which is 100 ohm, calculate the amount of heat produced in the resistor in 1 second, 1 second मतलब था नू time गिवना, 1 second, now we have to find amount of heat, बच्चे, amount of heat नू E देनाल भी देनोट किता जा सागता है, H देनाल भी, formula की इस ही, I square R T, ठीक है, now put the values, I di value किन निया, बच्चे, था दी, 0.5, ठीक है, so आगे 0.5, the whole square, point लगा देने थे, multiply R दी value किन निया 100, और T दी value किन निया 1 second, बच्चे, उन जदो तुसी यह नू square करूंगे, 0.5 आता decimal हट आदो, ता आजेगा 5 divided by 100, because उपर square आ, it means असी 2 times लिख साकते है, ठीक है, 100 नू 1 ना multiply किता, ता 100 आजेगा, 0 ना 0 cancel, इदर भी 0 ना 0 cancel, finally था दान से किन आजेगा 25 जाउल, so this is your answer, ठीक है बच्चे, फिस्ट नूमेरिकल सब नू clear हा, इस तरह दे नूमेरिकल पंजाब बोर दी विचे, 2 marks दे आ जान दिया, so second question देखो, the electric lamp is marked as 40 watt, watt मतलब था नू power गिवना, so power किन नी गिवना था नू 40 watt, 225 volt, volt मतलब voltage गिवना, which is 225 volt, now calculate crunch, एदा मतलब सानू पता की करना असी, I, and resistance of the lamp, एदा मतलब असी, R पता करना, पच्चे, I solve करन देले, इस साटे को formula किया, I is equals to V over R, छेक है, कित्थो पता लग गया, I, V को, केदे इककल हुनदा, I over I, R दी, according to Ohm's law, V is equals to I, R हुनदा, असी सरफ I पता करना, so I केदे इक चला गया, so इतो आवाला formula बांजेगा, clear हो गया, बट हुने formula ता सानू पताया, problem किया, सानू इस, एथे सानू R दी value नी पता, so सब तो पहला, आसी R find out करलांगे, R find out करन देले, असी की करांगे, पावर दा formula यूज करन लग गया, वचे, P के देख को लुनदा है, V square divided by R, इधा मतलब आसी R नू उपर ले जानेया, P नीचे लिख लेनेया, इस तरीक के न, now what is V, V दी value करनेया, 225 multiplied 225, because square देविच टर्म आसो आसी दो बरी लिख ली, P दी value करनेया, 40, so आगया, 40, जो तो तुसी इस सारे नू calculate करूंगे, we get 1265.625, ठीक है, so एथे point आएगा, clear हो गया, Na ohm, so unit पाणाना पूलना, इधा मतलब आसी R निकाल लिया, पहला सी resistance निकाल ली, similarly सी crunch निकाल लांगे, voltage होन बच्चे साथे को किन्नी आईया, voltage साथे किन्नी आईया, 225, 225 divided by R दी value किन्नी आ, 1265.625, ठीक है, so जो दो बच्चे है ना, दोना नों divide करांगे, we get 0.1777 up to so on, so इस तरीके नाजेगा, जो simply तुसी लिख साकते हैं था, और डांसे के नाजेगा, 0.18, करंट आता की unit साजाणगे, ampere, 0.18 ampere, so this is the final answer, so असी एक resistance पता करनी सी, resistance आंसर आगया, और इकसी करंट पता करना सी, साजा करंट दांसर आगया, next numerical देखो, बच्चे अगर था नो numerical अच्छी तरीके ना, clear हो रहा था, वीडियो पॉस करो, और third numerical खुद करंदी solve करंदी कोशिश करो, by chance नहीं solve हो रहा, then तुसी मेरी वीडियो दी help लेसा कर दिया, अधवाइस तुसी solve करके दिखो, और अपना answer match करके दिखो, की थोड़ा answer मेरी वीडियो देना आल बिल्कुल सही match कर रहा, so third numerical, an electrical, electric lamp use energy at the rate of 50 watt, इदा मतलब था नो की गिवना, power, power is equals to 50 watt, ठीक है, and 10 volt, so voltage की नी गिवना, 10 volt, ठीक है, so number one is, A, तेसी की पता करना है, the current in the lamp, एदा मतलब अशी current पता करना, so current दा बच्चे formula की हुनदा, I is equals to P divided by V, अशी हुने हुने थियरी दे विच पाड़के अटे, power के दे इकोनदा voltage into current, ठीक है, एदो अशी current निकार लिया, V, P divided by V, बचे confused नी हुना के थे, बहुत सारे formula सानू पता नी चार रिया, electric field दे विदो formula जा, power दे विदो formula जा, so 4 दे 4 formula जी इक ही line दे विचे लिखके त्यानना देखलो, सानू की चीज गिवन और सानू की पता करन ले क्या आया, ओवला formula तुसी यूस कार सागदिया, ठीक है, so now what is the value of P, P दी वाल्यू किन नी है 50, voltage किन ना गिवन है 10, so 0 ना 0 cancel, it means 5 ampere साड़ा answer आजेगा, clear हो गया बच्चे, एधा मतलब थोड़ा 5, 5 ampere answer आगया, now we have to find resistance of the lamp, B part देखो बच्चे असी, lamp दी resistance पता करनिया, so B part दे लिए असी resistance आफ फॉर्मूला लगावांगे, so resistance आफ फॉर्मूला की हुएगा बच्चे, V square divided by P, now V दी वाल्यू बच्चे किन नी है 10, 10, गिवन है सानू, 10 multiply by 10, पावर बच्चे असी, सानू ओ भी गिवन हा, पावर इक्वोस तू 50, ठीक है, so 0 ना 0 कैंसल, 5 1 जा 5, 5 2 जा 10, so this is 2 ohm, resistance से युनिट से किन नी हुन दिया, 2 ohm, so साथे second part भी solve हो गया, first भी चासी आई पता करना सी, second भी चासी resistance पता करनी सी, press of resistance 11 ohm, सब तो पहला सानू किवन किया current, which is 5 ampere, 5.0 आता सी कला 5 लिक साकतिया, next सानू resistance गिवन हा, R is equals to 11 ohm, calculate the energy consumed in 5 minutes, मतलब time गिवन हा सानू 5 minute, सब तो पहला बचे की करांगे, 5 minutes नू seconds से विच convert करना था, 60 seconds ना multiply कर देता, सारे को किन आजेगा, 300 seconds, ठीक है, सानू seconds से विच चाहिदा होंदा time, clear हो गया, now we have to find energy consume, energy किन ना consume करेगा, so formula की आएगा, i square, r, t, दिखो, i वी गिवन हा, r वी गिवन हा, और t वी गिवन हा, जल्दी जल्दी अपनी video pause करो, और values put करो, और get the answer, do fast बचे, try yourself, बचे numerical, जिनना खुद करंदी कोशिश करूँगे, उनने ही easy लगणगे, जिनना तुसी just देखके solve करूँगे, ता थानू होन easy लगणगे, जो खुद solve करंदी वारी आएगी, जो test हुएगा, ता थानू numerical बहुत difficult लगणगे, और तुसी करना सानू formulas नहीं पता लगए, वी केड़े पोट करनी या, so try करो, numerical पड़ो, और खुद try करंदी कोशिश करो, so 5 5s are 25, 25 नू 11 ना multiply, then 300 ना multiply, we get 82500 जाउल, so इस तरीके ना थोड़े जाउल सते वीच, आंसर आगया, clear हो गया, so this is the final answer, done, so next numerical देखो, 60 watt 220 volt बल्लव and 100 watt 220 volt बल्लव are connected in parallel to maintain supply, हुन देखो बचे साथी को दो बल्लवा, दोना नो parallel जोड़ देता, ठीक है, parallel दा की मतलबा, एक बल्लव असी इते जोड़ देता, और दूसरा बल्लव असी इस तरीके ना जोड़ता, ठीक है, दोना नो parallel जोड़ता, so जो दो parallel जोड़ या, इस बल्लव दी voltage किन्या 220 volt, नीचे वाले बल्लव दी भी 220 volt, but watt, बल्लव जोड़ या, ओ लगलग watt दे यूज किते होया, उपर वाला 60 या, नीचे वाला 100 है, उनना ने किया, which बल्लव विल ग्रो more current, दोना दी विच्चो केड़ा जादा current consume करेगा, असी current दी value find out करनी या, so बच्चे साथ दे को given किया, power, P1, पहला आपा first part solve कर दिया, P1 and V1, so पहला आपा P1 दी value लिख लेने या, P1 सानू, power किन्नी गिवना 60 watt, and voltage किन्नी गिवना 220 volt, clear हो गया, so असी एदी help ना पहला देखना या साथा formula केड़ा, असी apply कार सागदिया, so असी R दा formula कार सागदिया, V2 divided by P, so असी सारे उदे pair विच 1 1 पहता, ठीक है, V1, V1 किन्ना होगा 220 multiplied by 220 divided by P दी value किन्नी या, 60, 0 ना 0 cancel, so 2 3 जा, to 11 सा, so इन्नों सारे इन्नों बच्ची solve करके देख लो, calculator is allowed है, then you can use calculator, and we get 806.67 ohm, ठीक है, एन्ना थोड़ा R1 दा answer आजीगा, clear हो गया, similarly इसी second बल्लब दा solve करांगे, second बल्लब अची लेखिया P2, P2 गिन्ना बच्ची सान्नों गिवना, 100 W, मतलव की 100 W और वोल्टेज किन्नी गिवना, 220 V, again R2 पता कर लो, R2 दी अगेन फॉर्मूला सेम रहेगा, V2 square divided by P2, V2 square divided by P ही या, so V दी वैल्यू किन्नी या, 220 divided by 2, multiply by 220 divided by P दी वैल्यू किन्नी या, 100, जीगा, 0 ना 0 cancel, इदर 0 ना 0, 22 नो 22 ना multiply किता, we get 484 Ohm, हुन त्यान ना दिखना, बच्चे, resistance जड़ी R1 ना उस जाधा या, जीगा, आसी लिखांगे, R2 is less than R1, एदह मतला R2 दी वैल्यू किन्नी सी, 80, R2 दी वैल्यू, R2 दी वैल्यू किन्नी या, 484, less than R1 दी वैल्यू किन्नी सी, 806.67, इदह मतला R1 दी वैल्यू زादा या, जीदी वैल्यू zoo जाधा होईगी, उधा करंट की होईगा, होन बेसिकली इनू समझन देली बच्ची असी इत्थी अप्लाई कारला है यह V is equals to IR ठीक है V is equals to IR इदा मदला असी I और R दा रिलेशन निकालना असी लिख सगा दिया R is equals to V divided by I इदा मदला जेदी resistance जाधा होएगी उदा current कट होएगा resistance बच्चे के दी जाधाया R 1 दी इदा मतला current जाधा कौन करेगा I I 1 अगर जाधाया ता I की होएगा ता cut होएगा R 2 अगर जाधाया cut ता I की होएगी उदी जाधा होएगी एदा मतलब R1 की या जादा या था ये करंट कट ड्रॉ करेगा ठीका R2 दी वैल्यू साथी काट सी ये ता मतलब ये करंट जादा ड्रॉ करेगा सो एदा मतलब R2 वाला बल्लब कौन सी बच्चे 100W and 220V तो असी लास्ट वी चेके लाइन लिखांगे सो बल्लब 100W, 220V वील ड्रॉ मोर करंट क्लेर हो गया बच्चे R2 वाला जादा करंट ड्रॉ करेगा क्लेर हो गया सो अज़ दे साथे नुमेरिकल सी अगर था नू किसे नुमेरिकल दे विच किसे प्राब्लम होवे ता तुसी पुछ सागदियां सो यह दे नाल थे बहुत सारी होर भी नुमेरिकल सी दे बुक दे विच आ बच्चे दी प्रैक्टिस करो अगर फिर भी प्रैक्टिस करन दे दोरान था नू किसे नुमेरिकल दे विच प्राब्लम आन दिया था तुसी मैं तो पुछ साग दिया थेंक यू सो मच